दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे ROTARY SWAGING PROCESS के बारे में। यह एक वर्साटाइल प्रोसेस है और प्रिसाइज मेटल फॉर्मिंग प्रोसेस है। इस प्रोसेस को RADIAL FORGING और ROTARY FORGING के नाम से भी जाना जाता है। इस प्रोसेस को हम हॉट स्टेट और कोल्ड स्टेट दोनों कंडीशन में कर सकते हैं, लेकिन कोल्ड वर्किंग में की जाने वाली यह प्रोसेस ज़्यादा बेटर सरफेस फिनिश प्रोवाइड करती है, इसलिए इसकी कोल्ड स्टेट को ज़्यादा प्रेफर किया जाता है और जनरली इसको रूम टेम्परेचर पर ही कैरी किया जाता है। अब बात करते हैं कि ROTARY SWAGING PROCESS को क्यों करते हैं, वो पर्पस क्या होता है। इस प्रोसेस की मदद से हम जो solid bar, solid rod, tubes, wires इत्यादि के क्रॉस सेक्शन को कम कर सकते हैं, उसके डायामीटर को कम कर सकते हैं large number of impacting blows की मदद से। एक प्रकार से ये कंप्रेसिव फोर्सेस लगाए जाते हैं जिससे वर्कपीस का जो डायामीटर है वो रिड्यूस हो जाता है। रेडियल इंपैक्ट फोर्स होता है जिसे हम एक मिनट में एक हज़ार से लेकर तकरीबन दस हज़ार इंपैक्टिंग ब्लोज वर्कपीस के ऊपर लगाते हैं, एक या एक से ज़्यादा अपोज्ड डाइज की मदद से। अब बात करते हैं कि इस प्रोसेस में जो कंपोनेंट हैं वो कौन-कौन से होते हैं, इसकी वर्किंग किस प्रकार से होती है। अगर आप इस डायग्राम को देखते हैं तो इसमें आप देखेंगे सबसे पहले ये जो आउटर कवरिंग आपको नजर आ रही है जिसे हम हाउसिंग कहते हैं। हाउसिंग एक प्रकार से इसका आउटर रिंग होता है। उसके बाद यहाँ पर ये वाला जो पोर्शन आपको नजर आ रहा है इसे हम स्पिंडल कहते हैं। जो स्पिंडल है ये रोटेट करता है हाई स्पीड पर, और हाउसिंग और स्पिंडल के बीच में ये जो आपको सर्कल, सर्कुलर सिलेंडर नजर आ रहे हैं ये इसमें रोलर्स होते हैं जो एक स्टील बॉल्स होती हैं। अगर हम बात करें जो हाउसिंग है ये स्पिंडल को सराउंड करती है और हाउसिंग और स्पिंडल के बीच में जो बॉल्स या रोलर्स होते हैं उसको भी ये सराउंडिंग के द्वारा ये कवर करती है। अब बात करते हैं कि इसमें यहाँ पर अगर आप देखें ये जो स्पिंडल है रोटेट करता है, इसमें यहाँ पर ये डाइज लगी होती हैं। जो डाइज की अगर हम बात करें, डाइज इसमें दो हो सकती हैं, चार हो सकती हैं, आठ हो सकती हैं। बेसिकली जो नंबर ऑफ डाइज है वो उस पर डिपेंड करता है कि हमारी रेडियल फॉर्मिंग की एप्लीकेशन क्या है, उस पर नंबर ऑफ डाइज डिपेंड करती है। अगर हम बात करते हैं कि यहाँ पर अगर आप देखें इस डायग्राम में, इसमें नंबर ऑफ डाइज कितनी है, एक, दो, तीन और चार। इसमें चार डाइज का इस्तेमाल किया गया है। तो इसमें एक प्रकार से जो हाउसिंग है वो स्टेशनरी रहती है, जो ये बॉल्स हैं ये भी स्टेशनरी रहती हैं, लेकिन अपने एक्सिस पे ये रोटेट कर सकती हैं। और जो वर्क पीस होता है वह भी एक प्रकार से स्टेशनरी होता है, रोटेट नहीं करता, लेकिन वो उसको हम फॉरवर्ड उसको इंसर्ट करते रहते हैं अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट। अब बात करते हैं कि इसमें कंडीशंस क्या है वर्किंग की, वर्किंग किस प्रकार से होती है। सबसे पहले जैसा हमने बात की, जो स्पिंडल है वो रोटेट करता है, हाई स्पीड पर रोटेट करता है, और इस स्पिंडल में जो स्लॉट बने होते हैं वहाँ पर डाइज को लगा दिया जाता है। अब जो डाइज हैं वो स्पिंडल के साथ रोटेट करती हैं, लेकिन वो रेसिप्रोकेट भी करती हैं। मतलब कि अगर हमारी डाइज रोलर्स के नीचे आ जाती हैं, तो जैसा आप इस डायग्राम में देखें, ये क्लोज्ड पोजीशन है कि इन रोलर्स के बिल्कुल नीचे आ गई हैं, तो जिससे क्या हुआ कि जो डाइज है वो अंदर की तरफ गई हैं और अंदर की तरफ जाएँगी, एक प्रकार से ये इम्पैक्ट और कंप्रेसिव फोर्सेज ये अप्लाई करती हैं वर्क पीस के ऊपर। लेकिन जैसे ही ये डाइज जब स्पिंडल रोटेट करता है, ये जो गैप होता है बाल्स के बीच में, जब यहाँ पर जाती हैं, आप इस डायग्राम में देखें कि इन दोनों बाल्स के बीच में जो गैप है वहाँ पर डाइज आ गई हैं, जिससे क्या होगा कि ये डाइज वापस चली जाएँगी और यहाँ पर ओपनिंग हो जाएगी, ये ओपन पोजीशन होती है। जब नेक्स्ट पेयर ऑफ बॉल के नीचे आएँगी, फिर से इम्पैक्ट फोर्स ये वर्क पीस के ऊपर अप्लाई करेंगी। तो इस प्रकार से इसमें कार्य होता है। ये एक ब्लैंक आपको नज़र आ रहा है, जैसे जैसे उसको डाइस के थ्रू गुजारा जाता है तो उसकी जो शेप और क्रॉस सेक्शन है वो कम होता जाता है। आप इस डायग्राम में देख पा रहे हैं कि स्टार्टिंग में जो वर्क पीस की शेप है वो इस प्रकार थी, जैसे ही वो डाइस के अंदर जाता है तो आप देखेंगे ये इसका स्वेज्ड फॉर्मेशन एरिया है। धीरे धीरे जैसे जैसे इम्पैक्ट ब्लोज होता है इसकी शेप में तब्दीलियां आनी शुरू हो जाती हैं और फाइनली हम देखते हैं ये शेप हमें मिलती है, स्वेज्ड एंड फॉर्म ये हमें वर्क पीस की मिलती है। तो इस प्रकार से जो ROTARY SWAGING PROCESS है उसको परफॉर्म किया जाता है। जैसा हमने बात की, इसमें हम तकरीबन एक सेकंड में बीस ट्वेंटी स्ट्रोक अप्लाई कर सकती हैं और एक मिनट में ये जो स्ट्रोक होते हैं डाइज के वर्क पीस के ऊपर, ये एक हज़ार से लेके दस हज़ार तक भी ये जा सकते हैं। और अगर हम बात करते हैं, अगर हमारे पास ट्यूब है, मतलब कि एक होलो ट्यूब अगर हम यूज़ करते हैं, उसमें भी हम जब सीरीज ऑफ ब्लोज को अप्लाई करते हैं उसके ऊपर, तो एक प्रकार से जो डाइज रोटेट करती हैं वर्क पीस, जो मेटल पीस के ऊपर, जब वो डाइज बार बार क्या करती हैं, ब्लोज करती हैं, और उस ब्लोज की मदद से जो इम्पैक्ट ब्लो होता है या इम्पैक्ट फोर्सेज वो वर्क पीस के ऊपर अप्लाई करती हैं डाइज, तो उससे क्या होगा कि जो ब्लैंक होता है वो जो डाई की शेप है उसको वो ले लेता है। तो एक प्रकार से अगर हम कहें कि इस प्रोसेस में जो वर्क पीस है या जो मेटल पीस है वो ग्रेजुअली डिफॉर्म होता है, ग्रेजुअली स्क्वीज्ड होता है। किसकी मदद से? जो हाई कंप्रेसिव और रेडियल इंपैक्ट फोर्स लगता है। रेडियल इंपैक्ट क्यों? क्योंकि साथ ही साथ क्या है, जो डाइज हैं स्पिंडल के साथ वो रोटेट भी कर रही हैं और रेसिप्रोकेट भी कर रही हैं, दोनों चीज़ें हो रही हैं। तो इसलिए जब वर्क पीस के ऊपर रेडियल इम्पैक्ट फोर्स लगेगा रेसिप्रोकेटिंग डाइज का, तो जो मेटल पीस या वर्क पीस है वो धीरे धीरे क्या होगा, डिफॉर्म होता जाएगा और फाइनली वो एक जो डिजायर्ड शेप होती है उसको वो प्राप्त कर लेगा, जो आपको यहाँ पर नज़र आ रही है। अब बात करते हैं कि जो ROTARY SWAGING PROCESS है इसकी कुछ एडवांटेज भी हैं, डिसएडवांटेज भी हैं और कुछ एप्लीकेशंस भी हैं। और इस प्रोसेस को करते समय लुब्रिकेंट, लुब्रिकेंट का भी इस्तेमाल किया जाता है। अब लुब्रिकेंट क्यों इस्तेमाल करते हैं? तो जब हमें वर्क पीस की सरफेस फिनिश को इम्प्रूव करना है तो उसके लिए लुब्रिकेंट का इस्तेमाल किया जाता है। अगर हमें बेटर सरफेस फिनिश चाहिए और साथ में डाइज ज़्यादा लंबे समय तक कार्य करती रहें बिना किसी डैमेज के, तो इसलिए लुब्रिकेंट का इस्तेमाल किया जाता है। और जो इंटरनल डायामीटर और जो थिकनेस होती है ट्यूब की, उसको मेंड्रल की मदद से, मतलब कि वर्क पीस अगर होलो है तो उसके अंदर मेंड्रल को इंसर्ट किया जाता है उसके इंटरनल डायामीटर और थिकनेस को कंट्रोल करने के लिए। और अगर हम बात करते हैं इस प्रोसेस में जो वर्क पीस की जो डायामीटर की लिमिट है वो अधिकतम 150 एम एम तक हो सकती है और कम से कम वो 0.5 मिलीमीटर तक हो सकती है। एडवांटेज की अगर बात करते हैं, इस प्रोसेस से हमें हाई प्रोडक्ट क्वालिटी मिलती है क्योंकि उस प्रोडक्ट का होमोजीनियस मिक्सचर होता है। और साथ ही साथ अगर हम बात करें कि जो पार्ट SWAGING PROCESS से बनते हैं उनकी मैकेनिकल प्रॉपर्टीज इंप्रूव हो जाती है, डायमेंशनल एक्यूरेसी भी बढ़िया होती है। और हाई क्वालिटी प्रोडक्ट क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि उसमें जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है मटेरियल का वो यूनिफॉर्म होता है, इनिशियल इन्वेस्टमेंट भी कम है और इससे हमें हाई और रैपिड प्रोडक्शन रेट मिलता है, मेंटेनेंस भी इजी है, लेबर कॉस्ट भी कम है क्योंकि इस पर हम सेमी स्किल्ड ऑपरेटर की आवश्यकता पड़ती है तो लेबर कॉस्ट है इसमें कम रहती है, टूलिंग कॉस्ट भी इसकी कम है। अगर डिसएडवांटेज की बात करते हैं तो ये जो प्रोसेस है एक प्रकार से सिमेट्रिकल क्रॉस सेक्शन के लिए ही सीमित है। जैसे हमने बात की wire, solid rod, bar, tube इत्यादि। अगर हम एप्लीकेशन की बात करते हैं, इसकी एप्लीकेशन ये है, हम इसकी मदद से स्टेप्ड शाफ्ट बना सकते हैं, टेपर्ड शाफ्ट बना सकते हैं। जो वेल्डिंग टॉर्च की कॉपर से बनी नोजल होती है वो इसी प्रोसेस के द्वारा बनाई जाती है। Shoulder pin, guide pin, pen caps, metal chair, table legs, mechanical pencil, stop pin इत्यादि। तो ये इसकी बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं जो हम हमारी डेली लाइफ में अपने इर्द गिर्द भी देखते हैं। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया metal forming process rotary swaging के बारे में, उसकी वर्किंग किस प्रकार से होती है, उसे किस पर्पज़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है, उसके दूसरे नाम क्या हैं, इसकी एडवांटेज, डिसएडवांटेज और एप्लीकेशन क्या हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और जल्द ही हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।